Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. आज की वीडियो का टॉपिक है Andaman and Nicobar islands के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इस टॉपिक से रिलेटेड जो भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकते हैं उन सभी को हम यहाँ पे कवर अप करेंगे। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रही हैं तो उसके लिए टॉपिक काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं क्वेश्चन फर्स्ट से। Where is the Andaman and Nicobar island situated? Andaman Nicobar द्वीप समूह कहाँ पे स्थित है? Answer is Bay of Bengal and Indian Ocean. तो right answer is suitable A and B. तो यहाँ आप देख सकते हैं ये बे ऑफ बंगाल है और यही आपको दिख रहा है ये आपका इंडियन ओशियन भी है और यहाँ पे आपका लोकेटेड है Andaman Nicobar आइलैंड। इसलिए कहा है कि ये बे ऑफ बंगाल और इंडियन ओशियन दोनों में ही क्या है, ये सिचुएटेड है। अगला क्वेश्चन है what is the total number of islands in the Andaman and Nicobar island. देखिए छोटे छोटे अगर आप देखें तो द्वीपों से यानी आइलैंड से मिलकर ये बना हुआ है। तो टोटल कितने नंबर ऑफ आइलैंड्स हैं यहाँ पे? Answer is 572। What is the capital of Andaman Nicobar island? Andaman Nicobar द्वीप समूह की राजधानी क्या है? तो सही आंसर है फ्रेंड्स पोर्ट ब्लेयर। देख सकते हैं यहाँ पे आप पोर्ट ब्लेयर जो कि है Andaman islands में located. On which island is Port Blair the capital of Andaman Nicobar island situated? तो यहाँ पे पूछा है कि जो Andaman की कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर, ये किस आइलैंड पे सिचुएटेड है? तो ये फ्रेंड्स किस पे सिचुएटेड है? साउथ Andaman आइलैंड पे। तो ये आपके देख रहे हो कि आपका Andaman islands है और यहाँ पे लोकेटेड है पोर्ट ब्लेयर। तो ये साउथ Andaman आइलैंड है जहाँ पे लोकेटेड है Andaman की capital Port Blair. What is the name of the highest peak of Andaman Nicobar Island? सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? तो friends answer is Saddle Peak. Saddle Peak जो है वो यहाँ की सबसे ऊंची चोटी है। What is the height of Saddle Peak? Next question में देखिए पूछा गया है कि सैडल पीक की ऊंचाई कितनी है, तो 732 मीटर है इसकी height. Next is Saddle Peak is situated in which Andaman island? तो आपको बताया था कि छोटे छोटे देखिए आइलैंड से मिलके बना है, तो ये क्वेश्चन ऐसे ही पूछे जाते हैं कि कौन से आइलैंड में है, नाम बताइए उसका। तो ये है नॉर्थ Andaman में लोकेटेड। अगला क्वेश्चन है friends, what which is the only active volcano of South Asia?
साउथ एशिया का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? आंसर हो जाएगा बैरन आइलैंड। बैरन द्वीप है साउथ एशिया का एकमात्र एक्टिव वॉल्केनो। ये इंडिया में ही है देखिए, और this island is spread over about three kilometres. The volcano here erupted on twenty eighth of May two thousand five. Since then lava is coming out of it. ये जो वॉल्केनो है कब ये फटा था? 28 मई 2005 को। तब से अब तक इसमें से जो लावा है वो निकल रहा है। Which is the largest island in the Andaman islands in term of area? अगर हम एरिया वाइज बात करते हैं तो सबसे बड़ा आइलैंड कौन सा है? Answer is Middle Andaman island. Which of the following dormant volcano is located in India? यानी यहाँ पूछा गया है कि इनमें से कौन सा प्रसुप्त या सुसुप्त जो ज्वालामुखी है वो भारत में स्थित है। राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स नारकोंडम आइलैंड, जो कि है आपका dormant volcano. Where is the smallest national park of India South Button Island National Park located? देखिए इंडिया का जो सबसे छोटा नेशनल पार्क है फर्स्ट ऑफ ऑल वो कौन सा है? South Button Island National Park. और ये कहाँ पे लोकेटेड है ये बताना है, तो ये है Andaman Nicobar island में located. Which three islands of Andaman Nicobar Island have been renamed by Prime Minister Narendra Modi in the year 2018? 2018 में नरेंद्र मोदी जी के द्वारा Andaman निकोबार द्वीप समूह के किन तीन द्वीपों का नाम बदला गया? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Netaji Subhash Chandra Bose island to Ross Island. तो रॉस आइलैंड को नाम दिया गया नेताजी सुभाष चंद्र बोस। इसके अलावा नील जो द्वीप है उसे नाम दिया गया शहीद द्वीप, और स्वराज द्वीप को नाम दिया गया है हैवलॉक, सॉरी जो हैवलॉक आइलैंड है उसे नाम दिया गया है स्वराज द्वीप। तो ध्यान रखेंगे ये नाम जो है वो तीनों के तीनों 2018 में चेंज हुए थे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, इसलिए आंसर हो जाएगा suitable all. Which channel separates the Andaman island and Nicobar islands? तो Andaman और निकोबार को जो कौन सा चैनल है जो कि अलग करता है? वेरी इंपॉर्टेंट 10 डिग्री चैनल, ये ध्यान रखेंगे, बहुत एग्जाम में पूछते हैं। This southern most point of India जो कि है Indira Point is situated on which island of Nicobar? Bharat का जो सबसे दक्षिणी बिंदु है इंदिरा पॉइंट, ये निकोबार के किस द्वीप पर स्थित है? तो ये है आपका ग्रेट निकोबार आइलैंड में। When was Andaman and Nicobar declared as a union territory of India? Answer is first of November 1956 को डिक्लेयर किया गया था Andaman निकोबार को भारत का केंद्र शासित प्रदेश।
Which jail is called black water in Andaman and Nicobar Island? कौन सी जेल को काला पानी जो है कहा जाता है? तो कौन सी जेल है? वो है फ्रेंड्स सेलुलर जेल, जिसे कहते हैं काला पानी, और ये है अंडमान निकोबार आइलैंड में। Under which high court does the Andaman and Nicobar island function? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह किस उच्च न्यायालय के अधीन कार्य करता है? तो इनका जो हाई कोर्ट है वो कौन सा है? Kolkata high court. How much part of the Andaman Nicobar Island is covered by forest? Answer is 86%. तो यहाँ पे 86% जो है वो, अ, यहाँ का जो पार्ट है वो फॉरेस्ट से जो है कवर्ड है। What is the judicial capital of Andaman Nicobar Island? तो अंडमान निकोबार की जो न्यायिक राजधानी यानी जुडिशियल कैपिटल है वो कौन सी है? Kolkata. What is the area of Andaman Nicobar Island? यहाँ का क्षेत्रफल कितना है? तो 8,249 किलोमीटर स्क्वायर यहाँ का है total area. India active volcano Barren Island and dormant volcano Narcondam Island are the part of which island group? तो ये दोनों के दोनों जो ज्वालामुखी हैं, एक आपका सक्रिय ज्वालामुखी और एक आपका सुप्त ज्वालामुखी, ये दोनों ही आपके लोकेटेड हैं या किसका हिस्सा है? अंडमान निकोबार आइलैंड का। How many national park are situated in the Andaman Nicobar Islands? तो यहाँ पे फ्रेंड्स टोटल जो है वो 9 नेशनल पार्क हैं, इनके नाम आप देख सकते हैं। South Button Island national park जो कि सबसे स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क है, Campbell Bay national park, Mahatma Gandhi marine national park, Mount Harriet national park, North Button Island national park, Middle Button Island national park, Rani Jhansi marine national park, Saddle Peak national park and Galatea national park. तो टोटल है यहाँ पे 9 national park. How many wildlife sanctuaries are located in the Andaman Nicobar Islands? तो टोटल है फ्रेंड्स यहाँ पे 96 wildlife sanctuary. By what other name is Indira Point known? Indira जो पॉइंट है ये किस और नाम से इसको जाना जाता है? तो इसे Pygmalion point, Parsons point, La Hi Ching इन नाम से जानते हैं, इसलिए आंसर हमारा, सॉरी, पिग्मेलियन पॉइंट और पार्सन पॉइंट के नाम से जानते हैं। तीसरा ऑप्शन नहीं है यहाँ पे, तो इसलिए आंसर हमारा हो जाएगा उपयुक्त दोनों यानी both suitable.
इसके बाद है what is the number of Lok Sabha members in Andaman Nicobar island. तो लोकसभा में कितने मेंबर्स हैं यहाँ से? आंसर हो जाएगा एक। What is the number of Rajya Sabha members in Andaman Nicobar island? Rajya Sabha से Andaman आइलैंड से कोई भी मेंबर नहीं है, याद रखेंगे सिर्फ लोकसभा से हैं कितने? एक। The Andaman Nicobar Islands fall under which of the following seismic zone? कौन से भूकंप क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो क्षेत्र फाइव या कह लीजिए एरिया फाइव में आता है आपका, या रीजन फाइव कह लीजिए थोड़े इस तरीके से, तो उसमें आता है Andaman Nicobar island. Which is the largest island of the Andaman Nicobar? यहाँ का जो सबसे बड़ा द्वीप है वो कौन सा है? तो वो है friends Havelock island. At what distance is Indira Point from the equator? तो इंदिरा पॉइंट आपका Andaman nicobar में है, इक्वेटर से जो है उसकी कितनी दूरी है? तो इक्वेटर से है उसकी 876 किलोमीटर। इक्वेटर क्या है? देखिए एक, एक इमेजिनरी लाइन है जो कि इंडिया को दो पार्ट में डिवाइड करती है, ज़ीरो डिग्री है बिल्कुल, और ये जो हमारा सॉरी इंडिया को नहीं पूरे ग्लोब को दो पार्ट में डिवाइड करती है, और ये पूरे ग्लोब को जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और साउदर्न हेमिस्फीयर में डिवाइड करती है। तो ये एक इमेजिनरी लाइन है, ध्यान रखिए। What is the official language of Andaman Nicobar? यहाँ की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो कौन सी है? तो answer is Hindi. Which is the largest island group of India? Bharat का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? Answer is Andaman Nicobar Islands. Which country controls the Coco Islands located north of the Andaman Islands? Andaman द्वीप समूह के उत्तर में जो कोको द्वीप समूह है वो किस देश के द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो उसे नियंत्रित किया जाता है म्यांमार के द्वारा। Which channel separates North Andaman and Coco Island? Answer is Coco channel. तो उत्तरी Andaman और कोको द्वीप समूह को जो अलग करता है चैनल, उसका नाम है Coco channel. Which island is situated in the southern most of the Andaman Islands? तो Andaman का जो सबसे दक्षिणी भाग है वो कौन सा है? तो वो है friends Little Andaman Island. Which of the following major islands are situated in the Andaman Islands? तो देखिए Andaman में अगर हम मेजर आइलैंड्स की बात करें कौन कौन से हैं? North Andaman, Middle Andaman, South Andaman, Little Andaman. तो आंसर हो जाएगा suitable all. Which of the following major islands are situated in the Nicobar Island? अब बात करें निकोबार में तो कौन कौन से द्वीप हैं? एक है ग्रेट निकोबार, इसके बाद है लिटिल निकोबार, कार निकोबार, इसलिए answer is suitable all.
Where is Mount Diavolo an important mountain peak of Andaman Nicobar? ये यहाँ की एक महत्वपूर्ण पर्वत चोटी है माउंट डायवोलो, ये कहाँ पे स्थित है? तो फ्रेंड्स ये बताना है, तो आंसर हमारा हो जाएगा मिडल Andaman में जो है ये लोकेटेड है। Where is the Andaman sea situated? Andaman सागर स्थित कहाँ पे है? आंसर हो जाएगा friends east of Andaman, south of Myanmar या वेस्ट ऑफ थाईलैंड, कुछ भी कह लीजिए, इसलिए answer is suitable all. Between which islands is Duncan Pass situated? तो डंकन दर्रा जो है वो किन द्वीपों के बीच स्थित है? सही आंसर है साउथ Andaman और लिटिल Andaman के बीच में है Duncan Pass. What is the number of districts in the Andaman Nicobar Islands? Andaman Nicobar द्वीप समूह में जिलों की संख्या कितनी है? सही आंसर हो जाएगा तीन यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट है। देख लीजिए कौन कौन से। First is north and central Andaman districts, second है साउथ Andaman डिस्ट्रिक्ट और तीसरा है निकोबार डिस्ट्रिक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the largest city of Andaman Nicobar island? तो यहाँ का जो सबसे बड़ा शहर है वो कौन सा है? तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा Port Blair. Next is which island group is the North Sentinel Island a part of? उत्तरी सेंटिनल द्वीप कौन से द्वीप समूह का भाग है? तो वो है फ्रेंड्स Andaman nicobar island का। Where is active volcanic activity seen in India? तो फ्रेंड्स भारत में सक्रिय ज्वालामुखी जो गतिविधि है, क्रिया है, वो कहाँ देखने को मिलती है? तो एकमात्र जो सक्रिय ज्वालामुखी है वो है Barren Island. Andaman and Nicobar Islands is a union territory of India. What is the number of islands in Nicobar? अब यहाँ पे पूछा गया है, देखिए सिर्फ और सिर्फ निकोबार में पूछा गया है कि कितने द्वीप हैं, टोटल नहीं पूछा गया। तो निकोबार में जो द्वीपों की संख्या है वो है 300। Next is the Andaman Nicobar Islands of India are an emergent part of which of the following submerged mountain range? Bharat का जो Andaman निकोबार द्वीप समूह है वो किस जलमग्न पर्वत श्रृंखला का एक उभरता हुआ हिस्सा है? Answer is Arakan Yoma. Which is the highest peak of Nicobar Island? यहाँ सिर्फ और सिर्फ निकोबार आइलैंड की बात हो रही है, तो यहाँ की जो सबसे ऊंची चोटी है वो कौन सी है? Thuillier mountains.
Which channel separates Great Nicobar Islands and Sumatra Island? Sumatra island कहाँ पे है? इंडोनेशिया में है। इन दोनों को कौन सा चैनल अलग करता है? तो आंसर हो जाएगा six degree channel. When is the state day of Andaman Nicobar Island celebrated? तो Andaman Nicobar द्वीप समूह का जो राजकीय दिवस है वो कब मनाया जाता है? Answer is eleventh of March. What is the total length of coast line of India including island territories? अगर हम द्वीप प्रदेशों की भी बात कर लें तो भारत की जो टोटल कोस्ट लाइन है वो कितनी है? तो वो है friends seven thousand five hundred sixteen point six kilometre. The Andaman Nicobar administration has jurisdiction over dash tehsils. Andaman Nicobar प्रशासन का जो अधिकार क्षेत्र है वो कितने तहसीलों पर है? टोटल है आपका nine. In which year tsunami on Andaman islands killed more than six thousand people? किस वर्ष में देखिए छः हज़ार से भी ज़्यादा लोगों की यहाँ पे जान गई थी सुनामी से। बात करते हैं कब ये घटना हुई थी, twenty six of December two thousand four को। अगला क्वेश्चन है friends, in which ocean is the Andaman Nicobar island situated? तो फ्रेंड्स Andaman Nicobar किस महासागर में स्थित है? आंसर is Indian ocean. और साथ ही में ध्यान रखेंगे बे ऑफ बंगाल भी अगर लिखा है तो दोनों ही सही होंगे, खाली ओशियन पूछा जाएगा तो Indian Ocean. What is the new name of Neil Island of Andaman? तो Andaman का जो नील आइलैंड है उसका नाम चेंज करके किया गया था Shaheed island. In 1872 Lord Mayo the viceroy of India was assassinated in dash. 1872 में भारत के जो वाइसराय थे लॉर्ड मेयो, उनकी कहाँ पर हत्या कर दी गई थी? तो पोर्ट ब्लेयर में उनकी जो है हत्या कर दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which island was Sher Ali hanged for the murder of Lord Mayo the governor general of India? हत्या किसने करी थी? यहाँ नाम भी दिया गया है, देखिए शेर अली ने की थी। और उन्हें किस आइलैंड पर फांसी की सज़ा दी गई थी? तो उन्हें दी गई थी वाइपर आइलैंड पे। Where does the only river Kalpong of the Andaman Nicobar Islands flow? यहाँ की सिर्फ ये एकमात्र नदी है कलपोंग, ये कहाँ पर बहती है? तो ये बहती है फ्रेंड्स डिगलीपुर में। अगला क्वेश्चन है, which of the following is true about the geography of Andaman Nicobar island? Andaman Nicobar द्वीप समूह में के भूगोल के बारे में कौन सा कथन जो है इसमें से सही है? क्वेश्चंस देख लेते हैं या देख लेते हैं स्टेटमेंट्स क्या हैं। They are atolls, they are located in Arabian Sea, these islands are the higher part of the submerged mountain. तो जो तीसरा है वो बिल्कुल सही है कि जो आइलैंड्स हैं वो सबमर्ज्ड एक तरीके से जो माउंटेन्स हैं उनका ही हायर पार्ट, उनका ही ऊंचा हिस्सा है, तो इसलिए आपका जो आंसर होगा वो ऑप्शन सी रहेगा।
To whom does Coco Island belong? Coco द्वीप जो है वो किसके अंतर्गत या किससे संबंधित है? तो ये फ्रेंड्स है म्यांमार से related. At what degree latitude is Indira Point situated? तो इंदिरा पॉइंट जो है वो किस अक्षांश पर स्थित है? लैटिट्यूड बताना है उसका कितना है। Answer is six degree four minute north latitude. What is the state animal of Andaman Nicobar? Andaman Nicobar का स्टेट एनिमल कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा डुगोंग। स्टेट बर्ड की बात करें तो वो है Andaman wood pigeon. State tree जो है वो है यहाँ का Andaman पडॉक। स्टेट फ्लावर है यहाँ का Pynima tree flower. The word Nicobar is the word of Malay language which literally means what? जो निकोबार शब्द है ना, ये मलय भाषा का शब्द है और इसका क्या अर्थ होता है? इसका अर्थ होता है लैंड ऑफ द नेक्ड, यानी नग्न लोगों की भूमि। The word Andaman is derived from the Malay word Hadumant which is a modified form of the name of which Hindu deity. जो Andaman शब्द है ये भी एक मलय शब्द हादुमंत से इसकी उत्पत्ति हुई है और ये जो शब्द है देखिए ये किस हिंदू देवता के नाम का संशोधित रूप है? आंसर हो जाएगा Hanuman ji. Where was the tricolour hoisted for the first time in India? Bharat में जो पहली बार देखिए तिरंगा फहराया गया था वो कहाँ पे फहराया गया था? सही आंसर यहाँ पे ध्यान रखेंगे पोर्ट ब्लेयर। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है which is the smallest island of Nicobar island? सबसे छोटा द्वीप इनका कौन सा है निकोबार का? तो वो है friends Pulo Milo island. The island of Bay of Bengal are the upper part of which mountain range? Bengal की खाड़ी के द्वीप किस पर्वत श्रृंखला पर्वतमाला के ऊपरी भाग हैं? तो वो हैं फ्रेंड्स अराकान योमा रेंज के। Where is the Arakan Yoma mountain range located? Arakan Yoma जो पर्वत श्रृंखला है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये है फ्रेंड्स आपकी म्यांमार में located. Are the islands of Bay of Bengal remains? Bengal की खाड़ी के द्वीप अवशेष हैं सबमर्ज्ड हाई ग्राउंड। नेक्स्ट है Emerald Island is known as. तो एमराल्ड जो आइलैंड है उसे किस नाम से जानते हैं? उसे Andaman nicobar island के नाम से जाना जाता है। Mount Thuillier is an important mountain peak of Andaman Nicobar. Where is it located? अब देखिए ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण श्रृंखला है यहाँ की, ये कहाँ पर अवस्थित है? तो ये ग्रेट निकोबार में लोकेटेड है।
Where is Mount Diablo mountain peak located? जो माउंट डायवलो पर्वत चोटी है कहाँ पे स्थित है? तो ये है फ्रेंड्स मिडल Andaman आइलैंड में। Where is the Mount Kyob mountain peak located? तो जो माउंट कोयोब पर्वत चोटी है कहाँ पे स्थित है? आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स साउथ Andaman आइलैंड में जो है ये लोकेटेड है। तो एग्जैक्ट लोकेशन हमें ध्यान रखते हैं कि साउथ में है, लिटिल Andaman में है, कार निकोबार में, जहाँ पे भी है, एग्जैक्ट लोकेशन के बारे में हमें ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है Non Kori is an important island. तो ये Nicobar Islands का ही एक इंपॉर्टेंट आइलैंड है Non Kori. Which island is famous for the residence of O N G Onge tribe? तो ओंज जो जनजाति है तो फ्रेंड्स उसके निवास के लिए प्रसिद्ध कौन सा है? Answer is Little Andaman island. Friends यहाँ पे हमारे क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। Now time आता है टेस्ट का, तो आप लोग मुझे आंसर करेगा कमेंट बॉक्स में। पहला हमारा क्वेश्चन है टेस्ट का, देखिए what is the total number of islands in the Andaman Nicobar island. यहाँ देखो हमें दोनों को मिला के, Andaman Nicobar दोनों को मिला के बताना है कि टोटल कितने नंबर ऑफ आइलैंड्स हैं। उसके बाद है what is the name of the highest peak, यानी Andaman Nicobar island की जो हाईएस्ट पीक है वो कौन सी है। तो फ्रेंड्स इनके आंसर आप लोग मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में। इसी के साथ फ्रेंड्स हमारा ये इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे हो जाता है कंप्लीट, और ये टॉपिक आपको हर एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्प करेगा। Thank you so much for watching this video.